हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस, बहुत ही ज़्यादा ठंड है। ठंड के बारे में क्या बताऊँ, हर जगह पे इंसान को मतलब ठंड में तकलीफ़ तो हो ही रहा है। और जैसे हमारे यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ही ठंड है, कोलकाता में भी काम करने में बहुत ही दिक्कत होता है। सो गाइस देखिए, सुबह सुबह उठ के पहले ही चाय पी लिया और चाय पीने के बाद अभी बेटे को भी थोड़ा सा हॉर्लिक्स पिला के और फिर फिर वो बिस्तर वगैरह थोड़ा सा समेट रहे। और विंटर में यही परेशानी है, बहुत ही ज़्यादा बिस्तर में कंबल, ये ब्लैंकेट, ये वो बहुत ही ज़्यादा होता है। इसको समेटना, इसको सही करके रखना, झाड़ना, ये सब कुछ बहुत ही ज़्यादा होता है। और गर्मी के टाइम टाइम पे ये इतना सारा मतलब बिस्तर, इतना सारा वो नहीं होता बिस्तर में फैला हुआ ये सब चीज़। तो और कपड़ा धोना भी मतलब गर्मी में थोड़ा सा कम ही होता है। सो गाइस देखिए, बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ पे धूप भी नहीं उठा आज और धूप भी नहीं उठता। जब देखिए विंडो में भी पर्दा नहीं है, वो थोड़ा सा एक वो लगा के रखे है चादर, तो बेटा जो होता है ना पर्दा नहीं लगाने देता, तो एक चादर को फ़िलहाल बहुत ज़्यादा ठंड आ रहा था ना, तो थोड़ा सा चादर को वहाँ पे लगा दिया। और फिर अभी बिस्तर को झाड़ू से झाड़ लेंगे। ये वाला झाड़ू घर मतलब सिर्फ बिस्तर झाड़ने के लिए ही है। तो गाइस ये देखिए, यहाँ पे मम्मी का बहुत सारा सामान है ये सब। तो गाइस बिस्तर विस्तर उठा के फ़िलहाल आ गए हैं खाना बनाने में। तो खाना बनाने में तो ब्रेकफास्ट में बेटा जब घर पे रहता है ना, वो ये वाला खिचड़ी खाता है बेटा। तो सब्जी इसमें है आलू, बीन्स, गाजर और थोड़ा सा पालक और थोड़ा सा मटर भी डाल दिया। तो मसूर दाल और थोड़ा सा चावल, दो चम्मच चावल, दो चम्मच चा मतलब चाल से ये खिचड़ी मैं बनाती हूँ। और इसमें जैसे ये छोटा था ना उस टाइम से ही खिलाती हूँ, और जब छुट्टी रहता है उस दिन ये खिलाती हूँ, मतलब उसे खाना ही है। और मैं सोचती हूँ कि ऐसे तो नॉर्मली सब्जी नहीं खाता तो इसीलिए वो खा भी लेता है। तो गाइस जब छोटे बच्चे होते हैं ना तो बच्चे लोगों को ऐसे अगर खिलाएँ ना तो, तो मेरा बेटा तो अभी छोटा नहीं है फ़िलहाल, लेकिन खा पहले से खाते थे, आदत हो गया। तो बेटा पढ़ाई कर रहा है फ़िलहाल यहाँ पे
The day the speaker stays at home with his friends.
और मैं बना रही हूँ। देखिए खिचड़ी बन चुका है, उसको मिक्सी में मैंने डाल दिया और ऐसे इसको छान के फिर खिलाना पड़ेगा। और फिर बेटा पढ़ाई कर रहा है इसलिए ज़्यादा मतलब शोर शराबा नहीं करी थी। तो फिर बेटे बेटे का भी पढ़ाई हो गया, खिचड़ी भी बन गई, तो बेटे को पहले खिला देंगे। और ब्रेकफास्ट में कुछ ज़्यादा कुछ नहीं, वही चाय पराठा खाए थे तो सिर्फ वही। और फिर बेटे का कुछ स्कूल का प्रोजेक्ट वगैरह है, तो यही देखिए इस प्रोजेक्ट, ये देखिए तो स्कूल प्रोजेक्ट जो है ये सब कुछ बेटा गए थे मम्मी के साथ, तो थोड़ा बहुत ये करने के लिए। तो देखिए और ये वाला भी एक वाटर साइकिल पता नहीं फिर करना पड़ेगा, इतना सारा प्रेशर रहता है ना कि स्कूल का क्या बताओ। फिर वो थोड़ा बहुत बेटा भी किया, मैंने भी हेल्प कर दिया और फिलहाल अभी खाना बनाने आ गए। और आज बेटा बोल रहा है कि सोयाबीन खाएगा, तो घर में सोयाबीन थोड़ा सा था तो इसमें इसीलिए ज़्यादा आलू डालने से ना अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा सा आलू डाला। तो बेटा तो है सोयाबीन खाएगा और हम लोगों को जैसे बहुत ही धूप भी नहीं निकल रहा, और जब धूप नहीं निकलता ना तब ना कुछ चावल मछली वगैरह खाने का एकदम मन नहीं करता, हम लोगों को भी खिचड़ी खाने का मन करता। तो मम्मी ने बोला कि खिचड़ी बनाओ, तो मैंने बोला कि मूंग दाल की अगर खिचड़ी होती ना तो अच्छा लगता, और थोड़ा सा ना वेज खिचड़ी ही अच्छा लगता है बिना प्याज लहसुन वाला। तो मम्मी बोल रही कि वेज वो तो नहीं है, मूंग दाल नहीं है, तो मसूर दाल का बनाओ। तो गाइस मसूर दाल का वेज खिचड़ी इतना अच्छा बनता है कि क्या बताऊँ, बिना प्याज लहसुन वाला। तो गाइस पहली बार मैंने खाया, नहीं तो पहले हर टाइम पे मतलब मूंग दाल की ही खिचड़ी मैंने बनाया था। लेकिन देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने तेल डाला, उसमें जीरा और सूखा मिर्च मैंने डाल दिया है, और उसमें ही थोड़ा सा देखिए मटर और टमाटर और तेज़पत्ता डाल दिया। तो इसको थोड़ा सा चम्मच चला लिया, इसमें थोड़ा सा मैंने अदरक का पेस्ट, सिर्फ अदरक और फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर बस। और इसमें ये मसूर दाल की खिचड़ी, मतलब बिना प्याज लहसुन वाला ये खिचड़ी इतना टेस्टी बना। और हाँ, ये चावल था कच्चा चावल, तो गाइस जो कच्चा चावल है ना इसका खिचड़ी बहुत ही अच्छा बनता है। और ये पहली बार मैंने मसूर दाल का, मसूर दाल का तो नॉर्मली प्याज लहसुन डाल के ही मैंने खाया था, बट पहली बार बिना प्याज लहसुन वाला ये मसूर दाल का खिचड़ी खाया, तो मूंग दाल को भी हरा देगा, इतना टेस्टी बना है। सो आप लोग एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगा मुझे, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। नॉर्मली ऐसे मैं ज़्यादा खिचड़ी नहीं खाती हूँ, मतलब ज़्यादा मुझे पसंद नहीं है, लेकिन कभी-कभी जब धूप नहीं निकलता ना तब टाइम पे, उस टाइम पे अच्छा लगता है। तो देखिए ये जो दाल और चावल को थोड़ा सा कुकर में पहले ही उबाल लिया था, और फिर ये मसाला अच्छी तरीके से भून के इसमें चावल और दाल मैंने डाल दिया। तो इसमें थोड़ा सा इसको मिक्स की करके इसके ऊपर थोड़ा सा मैं पानी डाल दूँगी, और जैसे जैसे जब हो जाएगा ना उस टाइम पे थोड़ा सा चीनी, मतलब चीनी थोड़ा सा, और जैसे नमक देते ना वैसे ही नमक जितना देते हैं वैसा ही थोड़ा सा नमक की तरह थोड़ा सा चीनी और थोड़ा सा जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर तो थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे, सो हो जाएगा बहुत ही टेस्टी। तो गाइस बहुत ज़्यादा ठंड है ना, इसीलिए ना बहुत कुछ जैसे काम, बहुत काम रुका हुआ है, नहीं कर पाते, जो नहीं मतलब कर पाते वही कर मतलब दिखाते हैं। और इतना ज़्यादा ठंड है कि मतलब वीडियो भी मतलब उठाने में और एक तो टाइम ही नहीं मिलता, दिन छोटा होता है ना। तो गाइस देखिए जीरा पाउडर मैंने डाल दिया है और फिर सोयाबीन भी हो चुकी है।
तो यही बात है। और फिर वही मतलब सुबह से रात तक जैसे विंटर के सीज़न में बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाता है टाइम। तो इतना टाइम भागते हैं ना तो घर का काम, बच्चे का पढ़ाई, बच्चे का खाना पीना सब कुछ करके फिर वीडियो वगैरह बनाते तो उसमें थोड़ा सा वो हो जाता है, कभी ये करते तो कभी वो नहीं कर पाते। तो दिन भर बहुत कुछ करते। सो गाइस देखिए सोयाबीन मुझे खाना नहीं था तो ये थोड़ा सा आलू का पकौड़ा बना लिया। आलू का, आलू बेसन में डाल के थोड़ा सा पकौड़ा बना लिया, उसी के साथ ही ये खिचड़ी अच्छा लगेगा। सो देखिए लंच थाली भी रेडी हो चुकी है। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ, मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में। Bye bye guys.